देशबर में आज हर्याली तीज का पर्व मनाय जा रहा है जैपुर में हर्याली तीज की रोनक कोरोना की वज़ा से थोड़ी की कम है महिलाएं घर में ही तीज का पर्व मना रही है कोरोना की वज़ा से भीड कम है उत्सा पहले की तरह नहीं है इस बार तीज माता की सवारी भ करती हैं पती की लंबी उम्र के लिए श्रिंगार कर पूजा करती है और जो तस्वीर आपकी टेलीजन स्क्रीम पर है पहली तस्वीर जैपुर की है हर बार तीज की रॉनक होती है इतनी ज्यादा इस बार रॉनक नहीं है लेकिन इसके बावजूद घर में महिलाएं इस परव को मना रही है पती की लंबी उम्र के लिए शिव पुरान के अनुसार इस दिन भगवान शिव और माता परवती का पुनर मिलन हुआ था जिसके बाद से इस परव को मनाया जाता है एक परंपरा सी चलपड़ी और इस दिन को माता परवती ने वर्दान दिया था कि अगर पूजा करती है विदेविदान से तो पती की लंबी उम्र होती है कोरोना की वज़े से इस बार उत्साह कम है लेकिन महिलाओं के बीच जजबे की कोई कमी नहीं जैपूर से हमारे संबादाता लासिंग फॉजदार ने कुछ महिलाओं से बातचीत की कि इस बार कितनी अलग है हर्याली तीश सुनिए हमने सरकार के गाइडलाइन को फॉलो गया कि कम लोगों में अच्छा सेलिब्रेशन हो और हमारे जो तीज तेवहार है वो मिस भी ना हो क्योंकि आज की संस्क्रती है वो नेश्रल है राष्ट्रे स्थर पर पहचानी जाती है और तीज का तेवहार मह हरी करके साथ में मैंदी लगाती है तीश की साथ घेवर खाती है और बहुत सुंदर सुन्धर नत्ते करती जूल Já झूली का बहुत विशेश महतों होता है न Bureau का सिंजारा आता है ससुराल से और वो सश समर करके फिर ससुराल अपना बया लेकी जाती है तो यह जो फेस्टिवल है यह महिलाओं के लिए विशीश माना चाता है इसमें स्वहागिन महिलाओं बहुत तयार होती है क्योंकि वो अपनी पती की लंबी उम्री की कामना भी करती है तीज काव रहती भी रखती है